इंडिया में PUBG मुबाइल को बैन हुए अब एक महीने से ज्यादा हो गया इस गेम का इंडिया में फीचर क्या होगा इस पर अभी कुछ क्लारिटी नहीं है हो सकता है कि अन्बैन हो जाए और देरार चांसिस के बैन को एक्स्टेंट कर दिया जाए PUBG बैन से रिलेटिड जितने भी अपडेट्स आ रहे हैं वो मैं लगातार आपके लिए लेकर ही आता रहता हूँ लास्ट वीक मैंने आपको बताया था कि PUBG और रिलाइंस जियो के बीच पार्टनर्शिप को लेकर क्या बात चल रही है और उससे PUBG की राह इंडिया में कितनी आसान हो सकती है लेकिन इस सब के बीच PUBG से रिलेटिड एक और बड़ी खबर आ रही है और वो यह कि PUBG मुपाल के सर्वर्स पर हैकर्स ने DDoS अटेक कर दिया है जिससे दुनिया भर में गेम के सर्वर्स जैम हो गए है और गेम बार-बार डिस्कनेक्ट हो जा रहा है यानि इंडिया में बैन होने से तो PUBG अल्रेडी सद्वे में था ही अब हैकर्स ने भी इस गेम को नया सरदर दे दिया है तो आज के इस टेक टॉफ वीडियो में आपसे मैं इसी पर बात करूंगा और बताऊंगा कि कैसे हैकर्स ने PUBG के सर्वर्स को हैक कर लिया है इससे क्या-क्या इशूस प्लेयर्स फेस कर रहे हैं और साथ ही जानेंगे कि आखिर ये DDoS अटैक होता क्या है तो दुनिया भर में PUBG प्लेयर्स गेम खिलते हुए कई इशूस फेस कर रहे है जब भी गेम स्टार्ट कर रहे हैं तो कई बार गेम फ्रीज हो जा रहा है और कई बार खुद बखुद डिस्कनेक्ट हो जाता है जिसकी वज़ा से PUBG प्लेयर्स पूरी तरह से फ्रस्केटेड़ है कुस लोगों का कहना है कि गंस पिक करने से पहले गेम फ्रीज हो जा रहा है और जैसे ही रीकनेक्ट होता है तो दे प्लेयर गेट्स किल्ट इसके बारे में PUBG ने भी अपने उफिशल ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया है जिसमें कहा गया है कि गेम पर इस वक्त DDoS अचैक हुए है और इसकी वज़ा से प्लेयर्स डिस्कनेक्ट का इशू फेस कर रहे है PUBG का कहना है कि इस इशू को जल्द ही जल्द रिजॉल कर लिया जाएगा साथ ही एक एक एंटी चीट पैच पर रिलीस किया जाएगा ताकि हैकर्स और चीटर्स गेम में एंट्री ना ले सके एक्चुली इस अटैक से गेम तो डिस्कनेक्ट हो ही रहा है साथ ही साथ hackers हर player को freeze कर दे रहे हैं और एक player आकर उन सभी को kill कर देता है मतलब one player is getting 99 kills through cheating and it gets really frustrating और यह सब हो रहा है DDoS attack के जरीए DDoS attack होता क्या है चलिए आपको बताता हूँ तो DDoS attack का मतलब होता है distributed denial of service attack इसमें hackers servers पर cyber attack करते हैं और उसको disrupt कर देते हैं ऐसे में अगर एक system किनी servers को jam करने के लिए बहुत ज्यादा data send करता है तो उसको DOS या फिर denial of service attack बोलते हैं लेकिन अगर यही काम कई systems के through किया जाता है तो उसे distributed denial of service यानि DDoS attack कहा जाता है DDoS attack में 1000 और लाखो systems का इस्तेमाल किया जाता है और उनके through servers पर इतना data send किया जाता है इतनी information send की जाती है कि वो आखिर में jam हो जाता है hacking और jamming में शामिल ये सभी devices botnet का हिस्सा होते हैं जो आपस में remotely connected होते हैं और एक साथ servers पर attack करते हैं लेकिन 1000 और लाखो system एक साथ कैसे काम करते हैं क्या इसके लिए 1000 और लाखो hackers की जुरूत होती है नहीं ऐसा बिलकुल नहीं है DDoS attack एक group of hackers initiate करता है इसमें लोगों के system में emails attachment और दूसरी files के जरिए malware install किये जाते हैं और फिर इन सभी systems को hacker control कर लेते हैं यानि इसमें आपका system भी शामिल हो सकता है और आपको पता भी नहीं चलता पर आठ या दस hackers मिलकर भी 1000 और उनके थूरू servers पर DDoS attack करते हैं So that's how it's done So हमेशा ध्यान रखिए कि आप किसी भी unverified link पर कभी भी click ना करें और किसी भी suspicious attachment या फिर file को download ना करें बरना इससे आपको काफी नुकसान हो सकता है इस वीडियो में आपने जाना कि कैसे PUBG mobile के servers पर server attack हुआ और ये भी जाना कि आखिर DDoS attack होता क्या है आज के लिए इस वीडियो में इतना ही लेटेस टेक लेटर वीडियो के लिए आप ABP Live app डाउनलोड करें और वहाँ पर जाकर टेक टॉक वीडियो ज़रूर देखिए ABP News आपको रखे आगे